दुनिया भर की कहानियों के Urdu Hindi तर्जुमे सुनने के लिए हमारा चैनल Tarjuma subscribe करना ना भूलें। शुक्रिया। Surendra Prakash की कहानी, Murda Aadmi Ki Tasveer. वो मुझे जिस कमरे में बिठाकर चली गई थी, उसकी कारनस पर एक तस्वीर रखी थी। कारनस पर सिर्फ तस्वीर ही न थी, एक पुराना तिलाई टाइम पीस था जो परिंदों के पिंजरे की शक्ल का था। अंदर डायल था जिस पर रोमन में एक से बारह तक के हिंदसे लिखे थे और सुनहरी रंग की दो सुइयां थीं जो बड़ी सुस्त रफ्तारी से हरकत करती हुई दिखाई देती थीं। उस पिंजरे नुमा टाइम पीस के गिर्द एक छोटी सी सुनहरी चिड़िया आहिस्ता आहिस्ता दायरे में चलती हुई दिखाई देती, जिसके आगे सफ़ेद मोती थे। जब वो आगे बढ़कर एक मोती पर अपनी चोंच मारती तो मोती गायब हो जाता और कुड़ुक की आवाज़ आती, हत्ता कि साठ बार कुड़ुक की आवाज़ आती और चिड़िया अपने महवर के गिर्द अपना चक्कर पूरा करके फिर अपनी असली जगह पर पहुंच जाती। डायल पर बनी हुई सुई एक मिनट और आगे बढ़ जाती और चिड़िया अपना सफर फिर से शुरू कर देती। कुड़ुक कुड़ुक कुड़ुक। कारनस के दूसरे कोने पर एक चांदी का गुलदान रखा था जिसमें मोर के कुछ पंख सजे हुए थे। जब हवा का कोई भूला भटका झोंका कमरे में आ दाखिल होता तो मोर के पंख यूं हिलने लगते जैसे जंगल में मोर नाच उठा हो। इनके अलावा कुछ क्रिसमस और कुछ नए साल के ग्रीटिंग कार्ड रखे थे जिन पर भेजने वालों की नेक ख्वाहिशात छपी हुई थी। तस्वीर वाला आदमी मुझे बराबर घूरे जा रहा था। वो अंदर गई थी, शायद मेरे लिए अगर गर्मी का मौसम है तो कुछ ठंडा और अगर सर्दी का मौसम है तो कोई गर्म मशरूब लेने के लिए। मैं वहां चुपचाप बैठ गया और कमरे की एक एक चीज को देखने लगा। सब तरफ से थक कर नजर फिर उस तस्वीर पर आकर रुक जाती और तस्वीर वाला आदमी पहले से ज्यादा शिद्दत से मुझे घूरने लगता। एकाएकी मुझे एहसास हुआ कि तस्वीर वाला ये आदमी, जिसकी आंखें बड़ी बड़ी और चमकदार थीं, कुशादा पेशानी जहानत की गम्माजी करती थी, मोटे मोटे होंठ और ठोड़ी का गहरा गढ़ा उसकी मजबूत कुव्वत इरादी का जामिन था, जिंदा नहीं बल्कि मर चुका है। हाँ, तुमने ये ठीक सोचा है, ये वाकई मर चुका है। मैंने पलट कर आवाज़ की तरफ देखा। वो अंदर से एक ट्रे में चीनी मिट्टी के कुछ बर्तन रखे कमरे में दाखिल हो रही थी। उसके चेहरे पर कोई तास्सुर न था और मेरे करीब आकर बोली, ये मेरे खाविंद की तस्वीर है, अरसा हुआ उसकी मौत हो चुकी है। मैंने कहा, अजीब बात है, तस्वीर देखने से मैं क्यों कर अंदाज़ा लगा लेता हूँ कि आदमी मुर्दा है या जिंदा। ये पहला मौका नहीं है, जिंदगी में इससे पहले भी इस किस्म के दो एक वाक़यात मेरे साथ पेश आ चुके हैं।
वो हंसी और अपने हाथ में पकड़ी हुई ट्रे उसने मेरे सामने पड़ी मेज पर रख दी। फिर पलट कर अंदर जाते हुए कहने लगी, ख्याल रखना, यहां से रिहाई मुश्किल है। ये सातवां आसमान है और खला में लुढ़क गए तो कहीं के न रहेंगे। मैं दम बखुद सा उसे अंदर जाते देखता रहा। उसने दरवाजे का पर्दा अपने दाएं हाथ से उठाया और फिर उसके अंदर दाखिल हो गई। कुछ देर तो मैं इधर उधर ताक झांक करता रहा। फिर मैं अपने आगे रखे खाने के बर्तनों की तरफ मुतवज्जे हुआ। एक तो मुझे ये ख्वाहिश थी कि खुरोनोश के सामान से ये पता चल जाएगा कि मौसम कौन सा चल रहा है, मगर मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मैंने देखा कि मेरे आगे रखे हुए तमाम बर्तन बिल्कुल खाली हैं। मैं झुंझला कर रह गया। कितनी बदकिस्मती है कि मैं सूरत हाल से वाकिफ भी नहीं करवाया जा रहा हूँ और ये कहकर यहाँ बिठा दिया गया हूँ कि ये सातवां आसमान है और बाहर बिल्कुल खला है। मैंने चाहा कि उसका नाम लेकर पुकारूं, मगर मुझे तो उसका नाम भी मालूम नहीं था। आवाज़ मेरे हलक तक आकर रुक गई। मैं बेबसी के आलम में अपनी सीट पर से उठ खड़ा हुआ। अचानक मेरी नज़र कार्नस पर रखी हुई तस्वीर पर पड़ी। तस्वीर वाला मरा हुआ आदमी अब हल्का सा मुस्कुरा रहा था। मेरी झल्लाहट और बढ़ी और मैं गैर इरादी तौर पर पुकार उठा, ए बेनाम औरत। जवाब में अंदर से उसके कहकहों की आवाज़ सुनाई दी और फिर लोरी गाने की आवाज़, जैसे वो किसी बच्चे को सुलाने की कोशिश कर रही हो। कमरे की दोनों दीवारें जिस कोने में मिलती थीं, उस जोड़ में शहद की मक्खियों का एक छोटा सा छत्ता था। दो तीन शहद की मक्खियां उस पर भिनभिना रही थीं। इस कदर खामोशी थी कि उनकी भिनभिनाहट बड़ी वाज़ेह तौर पर सुनाई दे रही थी। कुछ देर तक मैं उनका भुनभुनाना सुनता रहा और उनकी परवाज का तमाशा देखता रहा। अंदर से आने वाली लोरी की आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता मक्खियों की भिनभिनाहट में दब गई। खाली बर्तन मेरी तरफ बिटर बिटर देखते हुए महसूस होने लगे। मैंने सोचा अंदर जाकर खुद ही बात कर लेता हूँ, इन तकल्लुफात में तो जिंदगी अजीरन हो जाएगी। मैंने आगे बढ़कर पर्दा एक तरफ सरकाया तो देखा कि वो एक सोने का कमरा था। सामने वाली दीवार के साथ एक बड़ा सा पलंग लगा हुआ था और बाकी दीवारों के साथ बच्चों के छोटे छोटे पालने रखे थे। हर पालने में बच्चे सो रहे थे, जिनके सिर्फ चेहरे ही दिखाई देते थे, बाकी जिस्म ढांप रखे थे। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उन पालनों के पास गया। वो तादाद में पांच थे और पांचों में एक ही शक्ल और उम्र के बच्चे सो रहे थे। बच्चे बड़े प्यारे और खूबसूरत थे। मेरे दिल में उनके लिए अचानक प्यार ने अंगड़ाई ली और मैंने अपना सर झुकाकर एक बच्चे की पेशानी पर बोसा दिया, मगर मैं झट पीछे हट गया क्योंकि वो असली बच्चा ना था बल्कि मिट्टी का बना हुआ बच्चे का मुजस्समा था। फिर मैंने दूसरे पालनों की तरफ ध्यान दिया, वहां भी मिट्टी के मुजस्समे थे।
सोते हुए बच्चे को प्यार नहीं करते। एक तरफ से उस औरत की आवाज़ आई। मैंने पलट कर देखा, वो सामने एक दरवाजे में खड़ी थी। दायां हाथ दरवाजे की चौखट से टिका रखा था। साड़ी कसकर लपेटी हुई थी और उसका पल्लू नेफे में उड़स रखा था। उसके दोनों हाथ राख से सने हुए थे, जैसे वो बर्तन मांजते मांजते यहाँ आकर खड़ी हो गई हो। मैंने उसके करीब पहुंचकर उसे इत्तला देने के से अंदाज में कहा, वो बर्तन जो तुम रख आई थी बिल्कुल खाली हैं। उसने सुनी अनसुनी करते हुए अंदर जाते हुए जवाब दिया, अभी उन्हें भी साफ कर देती हूँ। मैंने जरा बुलंद आवाज में फिर कहा, सुनो तो, ये बच्चे नहीं मिट्टी के मुजस्समे हैं। उसने बदस्तूर जाते हुए जवाब दिया, मुझे मालूम है, मैंने इन्हें खुद सुलाया था। वो अंदर चली गई और मैं काफी देर तक वहां खड़ा खला में घूरता रहा। फिर लौट कर उसी कमरे में आ गया जिसमें पहले था। अब वहां बर्तन भी मौजूद न थे। मैं धम से सोफे पर आकर गिरा और अपने हाथ मलता हुआ काफी देर तक बैठा रहा। मुझे वक्त का बिल्कुल अंदाजा न हुआ था कि कब तक बेमकसद बैठा बोर होता रहा। फिर वो अंदर वाले कमरे से निकलकर मेरे पास आई और कहने लगी, आओ चलें, काफी रात हो गई है। मैंने सर उठाकर नींद में डूबी हुई आंखों से देखा। वो अपना लिबास तब्दील करके और खूब बनाव सिंगार करके आई थी। उसके चेहरे पर मेरे लिए मोहब्बत और मुस्कुराहट फैली हुई थी। मैं उठकर उसकी तरफ बढ़ा, फिर अचानक पलट कर देखा। तस्वीर वाला मरा हुआ आदमी हम दोनों को बड़े गौर से देख रहा था और उसकी पेशानी पर कुछ शिकनें उभर आई थीं। मैं जरा ठिठका। मेरे ठिठकने से उसने भी पलटकर तस्वीर की तरफ देखा और बोली, क्या तुम मेरे मर्द से मिलना चाहते हो? मगर ये कैसे हो सकता है, वो तो मर चुका है। मैंने हैरानी से कहा। फिर क्या हुआ? उसने जवाब दिया और मेरी कलाई अपने हाथ में थाम कर मुझे बाहर ले गई। मकान का बरामदा अबूर करके हम गली में आ गए। सब घरों में खामोशी थी और मुकम्मल अंधेरा। आहिस्ता आहिस्ता गली में चलते हुए हम बड़ी सड़क पर पहुंच गए। तुमने कहा था ना कि यह सातवां आसमान है? मैंने सवाल किया। हाँ, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया। मगर यह तो शहर है और यहाँ मकान है और सड़कें हैं और सड़कों के किनारे बिजली के खंभे लगे हुए हैं और उन पर कुमकुमे रोशन हैं जो हमें तारीकी में रास्ता सुझाते हैं। उसने एक जोरदार कहकहा लगाया और कहने लगी, बुद्धू, क्या इतना भी नहीं जानते कि आसमान कोई चीज नहीं होती, सिर्फ खला होता है और हम उसे अपनी सहूलत के मुताबिक नाम और नंबर देते हैं। मैं बहुत पशेमान हुआ कि मैं जिंदगी भर सहूलत के मुताबिक किसी चीज़ को अपनी तरफ से नाम न दे सका। वो फिर बोली, हमारे कुछ समाजी मसाइल हैं, तुम्हें उनका इल्म है? नहीं, मैंने जवाब दिया, मैं उनसे वाकिफ नहीं हूँ। कुछ अरसा पहले मैं एक लंबे सफ़र पर था, फिर मैं पलट कर घर आया और अपनी ज़ात की चार दीवारी में कैद हो गया। मुझे बाहर की कोई भनक नहीं पड़ी। एक दिन न जाने कैसे पता चला कि वियतनाम में जंग हो रही है। मैं बहुत परेशान हुआ। फिर मैंने नक्शे पर देखा, वियतनाम कहाँ है, और जब वियतनाम मुझे नक्शे में मिल गया तो मैं उसकी तलाश में निकल पड़ा।
समुंदर के किनारे चलता चलता मैं एक दलदल खित्ते ज़मीन तक पहुंच गया। एक छोटे से बच्चे से जो एक पेड़ पर बैठा चाकू से टहनी काट कर गुलेल बना रहा था, मैंने पूछा, क्या तुम जानते हो वियतनाम कहाँ है? उसने अपनी फटी हुई कमीज की जेब में हाथ डाला और उसमें से एक छोटा सा कंकर निकाल कर मेरी तरफ उछाल दिया। कंकर मेरे माथे पर लगा, मुझे चोट लगी और खून बहने लगा। मैंने अपनी पेशानी पर अपने हाथ की उंगलियों से सहलाया तो मेरी उंगलियां खून से लिथुड़ गईं। उसने एक जोरदार कहकहा लगाया और फिर मुझसे पुकार कर पूछा, पता चल गया वियतनाम कहाँ है? फिर वो दरख्त से उतरा और धीरे धीरे भागता हुआ नजरों से ओझल हो गया। मेरे माथे से खून बह रहा था और पैर दलदल में धंसे हुए थे। वो काफी देर तक मेरे चेहरे पर देखती रही, फिर बोली, भूखे मालूम होते हो, आओ रेस्तरां से कुछ खा लें। मैं उसके पीछे पीछे चल दिया। रेस्तरां पास ही था, हम दोनों उसमें चले गए। काफी बड़ा हॉल था, कुर्सियों और मेजों की दो कतारें लगी हुई थीं। दरमियान में आने जाने के लिए कुशादा रास्ता था जिस पर कारपेट बिछा हुआ था। उस पर कई किस्म के जानवर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए किचन की तरफ जा रहे थे। वो सब उदास थे और उन्होंने सर झुका रखे थे। वो कहने लगी, इनमें से अपनी पसंद का जानवर चुन लो और उस पर निशान लगाकर अपनी टेबल नंबर लिख दो। वो अंदर जाकर ज़िबा होकर और पक कर आ जाएगा। मुझे तो सभी जानवर पसंद हैं, निशानदही वाला काम तुम करो, मुझे बस भूख लगी है, मैंने जवाब दिया। फिर मालूम नहीं उसने कैसे क्या किया कि भुने गोश्त की कई कई प्लेटें हमारे सामने सज गईं और हम दोनों उन पर टूट पड़े। हाँ तो मैं तुम्हें बता रही थी ना कि हमारे कई समाजी मसाइल हैं, उसने नैपकिन से अपने हाथ और मुंह पोंछते हुए कहा। हाँ तुमने बताया था। मैंने एक बड़ी सी हड्डी खाली प्लेट में रखते हुए जवाब दिया। क्या तुम्हें कभी किसी समाजी मसले से दो चार होना पड़ा है? उसने सवाल किया। शायद, मगर अब भी मुझे अच्छी तरह याद नहीं, मैंने जवाब दिया। तो अभी तुम एक मसले से निपटने के लिए तैयार हो जाओ, उसने मुस्कुराते हुए शरारत से कहा। वो क्या? मैंने पूछा। जवाब में उसने मेज पर चम्मच बजाकर बैरे को बुलाया और कहा, बिल लाओ। थोड़ी देर बाद मुअद्दब तरीके से बैरा मेरे पास खड़ा हो गया। एक छोटी सी तश्तरी में उसने कागज का एक पुर्जा भी थाम रखा था और उसका झुकाव मेरी तरफ था। मैं गड़बड़ा सा गया। मैंने गर्दन आगे बढ़ाकर उसके कान में आहिस्ता से कहा, तुम जानती हो जानवर सर झुकाए उदास अपने आप अंदर जा रहे थे। तुमने उन्हें मुंतखब किया और वो ज़िबा होकर और पक कर हमारी मेज़ पर आ गए। इसमें मेरा क्या कसूर है? और तुम्हें यह भी मालूम है कि जब मैं तुम्हारे साथ चला था तो मेरे रिश्तेदारों ने मेरी तमाम जेबें खाली करवा ली थीं। वो आहिस्ता से हंसी और फिर उसने अपना वैनिटी बैग खोलकर उसमें से कई नोट निकाले और बैरे की तश्तरी में डाल दिए।
बाहर निकले तो रात काफी गहरी हो चुकी थी। सड़कों पर कुमकुमे अपनी पूरी आबोताब से रोशन थे। हम दोनों आहिस्ता आहिस्ता चले जा रहे थे। हमारे इर्द गिर्द जो लोग आ जा रहे थे उनके चेहरे वाज़ेह तौर पर दिखाई नहीं दे रहे थे। कुछ दूर जाकर उसने कहा, हाँ तो मैंने कहा था ना कि हमारे कुछ समाजी मसाइल हैं। हाँ तुमने कहा था, मैंने जवाब दिया। तो ये चाबी लो और घर जाओ, मैं सुबह आ जाऊंगी। और हाँ, ज़रा बच्चों का ख्याल रखना, ऐसा ना हो कि बेचारे भूख से बिलक बिलक कर हलकान हो जाएं। उसने चाबियों का गुच्छा मेरे हाथ में थमाते हुए कहा, मगर तुम कहाँ जा रही हो? मैंने चाबी हाथ में लेकर और तमाम हिदायतें समझते हुए पूछा। ओहो, तुम समझते क्यों नहीं, ये समाजी मसाइल हैं और हम इन्हें नज़रअंदाज नहीं कर सकते, उसने कहा और तेज़ी से एक तरफ चल दी। मैं कुछ देर तो वहीं सड़क के बीच में खड़ा रहा, फिर सर झुकाए कुछ मगमूम सा घर की तरफ चल दिया। घर पहुंचकर भी ये सोचने लगा कि यहाँ अकेला कैसे पहुंच गया। दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ और उसी कमरे में जाकर बैठ गया। तस्वीर वाले मरे हुए आदमी ने मुझे मुस्कुरा कर देखा। चांदी के गुलदान में मोर के पंख नाचे और सोने की नन्ही चिड़िया ने पैंतालीसवें मोती पर झपट्टा मारा। मैं गुमसुम उन सब को देखता रहा। कुछ देर बाद अंदर वाले कमरे से बच्चों के रोने की आवाज आई। मैं उठकर अंदर गया। पांचों बच्चे नन्ही नन्ही बाहें हिलाते हुए रो रहे थे और दूध के लिए उनकी जबानें होठों तक आकर फिर अंदर मुंह में चली जाती थीं। मैं बहुत परेशान हुआ। चुप कराने के लिए मैंने वही लोरी लगाई जो वो बेनाम औरत गाया करती थी, मगर वो फिर भी चुप ना हुए। आखिर हार कर मैंने अपनी कमीज का पल्लू पतलून से बाहर निकाला और ऊपर उठाकर छाती नंगी करके उनके पालनों के पास बैठ गया। वो बारी बारी उठ उठकर मेरी छातियों से दूध पीते रहे और फिर सो गए। सुबह सवेरे मुंह अंधेरे वो वापस आ गई। मैं पालनों के पास ही फर्श पर सोया हुआ था। उसने मुझे उठाया और फिर पास ही बिछे पलंग पर बैठ गई। मैंने देखा उसके बाल बेतरतीब हो रहे थे और चेहरे के सिंगार का रंग फक था। उसने अपने वैनिटी बैग में से वो तमाम नोट निकाल कर गिनने शुरू किए जो उसने रात रेस्तरां में बिल चुकाने के लिए दिए थे। वो काफी थकी हुई लग रही थी। उसने मुझसे सिगरेट तलब किया। मैंने सिगरेट निकाल कर दिया और फिर माचिस जलाकर उसका सिगरेट सुलगवाते हुए पूछा, ये समाजी मसाइल क्या हल हो गए? नहीं, अभी नहीं, उसने जवाब दिया। आओ दूसरे कमरे में चलकर इत्मीनान से बैठकर बात करते हैं। मैं उठकर उसके पीछे चल दिया और हम दूसरे कमरे में पहुंच गए। तुम जरा गौर से अब इस तस्वीर को देखो और बताओ कि क्या वाकई मेरा मर्द मर चुका है? उसने अपने खाविंद की तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए कहा।
मैंने उस मरे हुए आदमी की तस्वीर की तरफ गौर से देखा तो मेरी हैरानी की इंतहा न रही कि कार्नस पर जो तस्वीर रखी थी वो मेरी ही थी। मैं दम बखुद कभी उसे और कभी उस तस्वीर को देख रहा था। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। कुड़ुक कुड़ुक कुड़ुक, चिड़िया बदस्तूर मोती चुग रही थी। बताओ ना, यह आदमी मरा हुआ है या जिंदा? उसने मुझसे फिर सवाल किया और सिगरेट का धुआं मेरे चेहरे पर बिखेर दिया। मैं अजीब झुंझलाहट में था, कोई जवाब बन नहीं पड़ रहा था। आखिर न जाने कैसे मेरे मुंह से आप ही आप निकल गया, यह आदमी मर चुका है। उसने मेरा जवाब सुना और खिलखिलाकर हंसती हुई दूसरे कमरे में भाग गई, जहां अब बच्चों ने जाग कर रोना शुरू कर दिया था।